Sadhana aur samadhan channel देख रहे सभी भक्तजनों को जय माता की। तो आज जो इस वीडियो में मैं आपको यह जो टोटका बताने जा रहा हूं बाबा shamshan bhairav जी का, और यह जो shamshan bhairav जी का totka है, अगर आपके घर परिवार के ऊपर या फिर आपके शरीर के ऊपर किसी प्रकार की भी अगर मसान की कोई विद्या लगी हुई है, चाहे वह कलुआ मसान है, चाहे वह तेलिया मसान है, या वह काचा मसान है, कैसा भी अगर मसान लगा हुआ है, बुलंकी मसान है, तो हर मसान विद्या को दूर करेगा बाबा bhairavnath जी का, shamshan bhairavnath जी का यह जो totka है। और यह ऐसा totka है, अगर तो आपके घर के ऊपर या किसी व्यक्ति के ऊपर शमशान लगा हुआ होगा, जो जो है मैं आपको बताने जा रहा हूं, तो उस विद्या को भी दूर करेगा। और इसके अलावा अगर आपके घर परिवार में कोई बुरा बंधन होगा, किसी भूत प्रेत की कोई छाया होगी या फिर कोई बुरी शक्ति होगी, तो उसका भी निवारण करेगा shamshan bhairav का यह जो totka है। लेकिन यह जो विधि है, यह जो संपूर्ण विधि है, यह तामसिक भोग प्रसाद के द्वारा ही कार्य करेगी। इसके लिए आपको मांस मदरा देना ही पड़ेगा, तभी यह जो विद्या है अगर आपके घर के ऊपर या किसी व्यक्ति के शरीर के ऊपर अगर लगी हुई है, तभी इसका निवारण होगा। तो ये जो उपाय है मैं आपको इसलिए बताता हूं क्योंकि जब भी आप किसी तांत्रिक के पास जाते हैं, जब भी आपके घर में कोई समस्या होती है, तो वह आपको अक्सर ही बताते हैं, क्योंकि जितने भक्तजन मेरे साथ बात करते हैं अपॉइंटमेंट बुक करवाने के बाद, तो वह ज़्यादातर मुझे यही बताते हैं कि हमारे को किसी ने बताया है कि हमारे ऊपर ये तेलिया मसान लगा हुआ है, हमारे ऊपर बुलंकी मसान लगा हुआ है, हमारे ऊपर कलुआ मसान लगा हुआ है। लेकिन ऐसा होता कुछ भी नहीं। कई बार उनके घर में कोई पितृबाधा होती है, या फिर ज़्यादातर उनके घरों में मानता की समस्या होती है। जो भी उनके इष्ट, जो भी पूर्वज पीछे जिस देवी देवता जिस इष्ट को मानते हैं, वह उसको छोड़ने के बाद वह तांत्रिक साधकों के पीछे लग जाते हैं और उनके बाद उनके घरों में समस्या उत्पन्न हो जाती है। क्योंकि जो घर का देवी देवता होता है, जो भी आपके घर का इष्ट होता है, जो भी आपके घर के कुल देव होंगे या कोई कुल देवी होगी या फिर आपके घर के पितृ होंगे, तो वही आपके घर का निवारण करेंगे। उनके द्वारा ही आपके घर में सुख शांति होगी। क्योंकि जो भी हम आपको ये उपाय बताते हैं आपके घर का निवारण करने के लिए कि आपके घर में कोई बुरी बाधा का वास ना हो, आपके घर में सुख शांति हो, आपके घर में से दुख दरिद्रता दूर रहे और आपके घर का कीलन हो ताकि आपके घर में कोई बुरी विद्या ना लगे। तो इसलिए मैं आपको जो बोलता रहता हूं कि आप हमारे से सामग्री की किट मंगवा सकते हैं, केवल उसके द्वारा आपके घर का कीलन हो सकता है, आपके घर में जो भी कोई बुरी बाधा होती है तो उसका निवारण हो सकता है। लेकिन आपको जो लाभ की प्राप्ति करवाएगा, जो भी आपके घर की समस्या को दूर करेंगे, जो आपके घर के इष्ट होंगे, जिनको भी आप मानते हो, जो आपके घर की परंपरा है, जिनको आपके दादा परदादा माता पिता जिनको मान रहे हैं, अगर आप उस लीह से नीचे उतर जाएंगे, अगर उस प्लेटफार्म से आप नीचे उतर जाएंगे, तो आप किसी तंत्रिक के पास जाओ या फिर मेरे उपायों को करो तो आपका कुछ नहीं होने वाला। तो इसी विधि के अनुसार जब आपके घर में कोई समस्या होती है तो तब आप जाते हैं तांत्रिक और साधकों के पास, और वो दो मिनट आंखें बंद करने के बाद आपको बता देते हैं कि आपके घर में तो भाई कलुआ मसान लगा हुआ है, आपको उसने ऐसा करवा रखा है, आपके शरीर को बांध रखा है, और आप उन व्यक्तियों के ऊपर, उन तांत्रिक साधकों के ऊपर कर लेते हैं विश्वास, और उसके बाद आपसे बहुत सी माया वह ऐंठ लेते हैं और उसके बाद आपका निवारण भी नहीं हो पाता। तो इसलिए ये जो छोटे-छोटे मैं आपको उपाय बताता हूँ, इनको विश्वास के साथ आप करो और इससे किसी को भी कोई समस्या उत्पन्न नहीं होगी। अगर आपके घर में ये मसान विद्या नहीं भी लगी हुई होगी तब भी आपके घर का यह जो उतारा है तब भी निवारण करेगा, हर बुरी शक्ति को दूर करेगा, अघोर विद्या को दूर करेगा। और अगर मसान लगा भी होगा तब भी उसका भक्तजनों निवारण हो जाएगा इस उपाय को करने से, जो मैं आपको shamshan bhairav का ये उपाय बताने जा रहा हूँ। लेकिन पूर्ण रूप से ये जो उपाय है ये shamshan bhairav का है और इसलिए आपको मांस मदरा इसके लिए देनी पड़ेगी। तो इसका जो लूफा है अब मैं आपको वह बताने जा रहा हूं, लेकिन यह बताने से पहले आप सभी साधकों से निवेदन है कि जो भी साधक sadhana aur samadhan channel के साथ नए जुड़े हैं तो कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऑल घंटी का आप बटन दबाएं ताकि इस चैनल के ऊपर जो भी वीडियो है आप उसको भी देख पाएँ और जो नित्य ही हम नई अपडेट आपके लिए लेकर आते हैं उसकी नोटिफिकेशन भी आपको शीघ्र ही प्राप्त हो सके। और इसके अलावा जो ये नीचे आप व्हाट्सएप के नंबर देख रहे हैं, इनके ऊपर अपॉइंटमेंट बुक करवाने के बाद आप मेरे साथ बात भी कर सकते हैं और घर के लिए कोई हवन सामग्री किट वगैरह या कोई धागा सूत्र ताबीज भी आप हमारे द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। तो अब मैं आपको शमशान काल भैरव का ये टोटका बताने जा रहा हूं, जिसके लिए ना तो आपने मंत्र का जाप करना है और ना ही कोई धूप दीप करनी है और ना ही आपने कोई बड़ा अनुष्ठान करना है। केवल आपने ये लूफा ही देना है shamshan kal bhairav का। तो इसके लिए आपने एक मिट्टी का कसोरा लेना है, बाबा bhairavnath के नाम का एक खप्पर आपने लेना है। जैसे आप बाबा bhairavnath की तस्वीर देखते होंगे तो उनके हाथ में एक खप्पर पकड़ा होता है, लेकिन उसको आपने लेना है मिट्टी का। तो इस मिट्टी के खप्पर में आपने आपने एक मुर्गे के, एक ही मुर्गे के आपने उसमें पंजे डालने हैं, दो उसमें पंजे डाल दें और उसी मुर्गे का आपने शीश, उसका सिर आपने इसमें डाल देना है इसी खप्पर में। दो पंजे और एक शीश, और उसी मुर्गे की जो पूरी कलेजी हो तो उस कलेजी को आपने इसको डाल लेना है। एक दुकान के ऊपर जाएं तो एक ही मुर्गे के आपने दो पंजे, उसकी कलेजी और उसका जो शीश है आपने इसमें डाल लेना है। पहले उसको आप साफ कर लें, पाक साफ धोकर, धोने के बाद आपने इसमें उसको डाल लेना है। और उसके बाद आपने bhairavnath के इसमें पांच लौंग, पांच साबुत लौंग आपने इसमें डाल लेने हैं। और उसके बाद आपने एक साबुत नींबू लेना है। साबुत नींबू लेने के बाद उसको आपने चार भागों में आपने काट लेना है, लेकिन वह चारों भाग अलग-अलग नहीं होने चाहिए, उसको भी आपने इस खप्पर में डाल लेना है। और उसके बाद आपने इसको भर लेना है मदरा से, मद के प्याले से, शराब का प्याला आपने इसमें डाल लेना है। और उसके बाद आप अपने घर में या तो थोड़ी सी अंगियारी तैयार कर लें या एक कपूर की टिकिया जला लें, उसके ऊपर थोड़ा सा घी का छींटा दे दें या सरसों के तेल का छींटा दे दें। उसके बाद बाबा shamshan bhairav का नाम लेकर उसके ऊपर से सात बार इसको वारें और बाबा bhairavnath जी को याद करने के बाद कहे, बाबा bhairavnath, जो भी हमारे घर में कोई ये बुरी विद्या लगी हुई है तो आप इसका निवारण करें, क्योंकि बाबा जो bhairavnath जी हैं, शिव शंकर भोलेनाथ जी का रुद्र रूप, तो आपकी चारों दिशाओं में हर बुरी विद्या से, हर शमशान विद्या से आपका निवारण करेंगे। क्योंकि भैरव कितनी बड़ी शक्ति है, हर शक्ति के साथ बाबा bhairavnath जी चलते हैं। कोई भी तंत्रिक विद्या इनके बिना अधूरी है। अगर bhairavnath को जागृत ना किया जाए किसी भी साधना में तो कोई भी साधना हम निरपक्ष रूप से नहीं कर सकते। पूर्ण रूप से क्षेत्र की, अपने क्षेत्र की रक्षा करने वाले होते हैं bhairavnath. तो जब आप bhairavnath का ये तामसिक भोग प्रसाद आप अर्पण करेंगे तो bhairavnath जी हर शमशान विद्या से, हर बुरी शक्ति से आपका निवारण करेंगे। आपके घर में सुख शांति होगी और दुख दरिद्रता का नाश होगा। तो आपने ये जो खप्पर है ऐसे अपने हाथ में, दाएं हाथ में इसको उठा लेना है। उसके बाद पूरे घर में इसका आपने एक उतारा करना है और जिस व्यक्ति के ऊपर भी ये विद्या लगी हुई हो तो उसके ऊपर से भी इसको सात बार एंटी क्लॉक वाइज वार लें। और जो भी व्यक्ति इस खप्पर को उठाएगा उसने पीछे मुड़कर नहीं देखना, किसी के साथ बात नहीं करनी। और यह जो आपने उपाय करना है शनिवार वाले दिन या रविवार वाले दिन रात्रि के समय जब सूर्य अस्त हो जाए, रात्रि बारह बजे से पहले पहले, और इसको आपने लेकर जाना है शमशान भूमि में। शमशान भूमि में ले जाने के बाद आपने इस खप्पर को रख कर आना है, या फिर किसी बहती नदी के किनारे भी आप इस खप्पर को रख कर आ सकते हैं, या फिर किसी बड़ के पेड़ के नीचे भी आप इस खप्पर को रख कर आ सकते हैं। जा बाबा काल bhairavnath के मंदिर में जहां पर तामसिक भोग प्रसाद चढ़ता हो तो वहां पर भी जाकर आप इसको अर्पण कर कर आ सकते हैं। जहाँ महाकाली के मंदिर में भी जाकर आप इसको अर्पण कर कर आ सकते हैं, जहां पर तामसिक भोग प्रसाद से माता रानी की पूजा होती हो। तो इन स्थानों के ऊपर जब इसको रखेंगे आप तो आपके घर में जो भी कोई मसान विद्या लगी होगी, कैसा भी कोई काचा पाका, कैसा भी मसान है, बुलंकी मसान है, तेलिया मसान है, तो आपका निवारण हो जाएगा इस उपाय को करने से। और इससे आप हर भ्रम से दूर हो जाएंगे, क्योंकि जब भी आपको कोई तंत्रिक बताता है कि आपके ऊपर ऐसी विद्या लगी हुई है तो आप पूर्ण रूप से डर जाते हैं। तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं।
अगर आपको कोई ऐसा बताए तो आप तुरंत इस उपाय को करें तो आप खुद अपना निवारण कर सकते हैं। और इसका उपाय करने के बाद जो भी आपके घर के इष्ट हैं, जो भी आपके घर के देवी देवता हैं, उनका सही विधि के अनुसार आप पूजन करें, उनका भोग प्रसाद दें अपने घर में, और अपने घर में अंदर से बाहर को दूध और पानी को मिलाकर कच्ची लस्सी का छींटा दें, गंगा जल का छींटा दें, गूगल की धूनी दें, लोहवान की धूनी दें। जा आप अपने घर की सुरक्षा के लिए हमारे द्वारा भी आप धूनी की प्राप्ति कर सकते हैं, जो हम हवन सामग्री के बारे में बताते हैं। उससे आपके घर के पितर भी प्रसन्न होंगे और जो भी कोई बुरी बाधा, कोई बुरी शक्ति होती है तो उसका भी निवारण हो जाता है। और जो भी आपके घर परिवार में कोई बंधन लगा हुआ होता है, क्योंकि वह जो धूनी हम तैयार करते हैं पूर्ण रूप से मंत्रों के द्वारा, सिद्ध मंत्रों के द्वारा उस धूनी को तैयार किया जाता है और उसके बाद ही आपको वह भेजी जाती है। आप जब एक बार उस धूनी को यूज करेंगे, उसका जब प्रयोग करेंगे, तो बार बार आप औरों को भी बताएंगे कि इस धूनी में कितनी पावर है, कितनी शक्ति है। तो आप अपने घर का निवारण कर सकते हैं इन उपायों के द्वारा, अगर आप श्रद्धा के अनुसार विश्वास के साथ इन उपायों की पालना करेंगे। तो भक्तजनों, अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगी तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। इसी तरह की और वीडियो और साधनाएं, नए नए टोटके और नई नई विधियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आप sadhana aur samadhan channel के साथ जुड़े रहें। तो फिर मिलते हैं एक नई विधि, एक नए टोटके के साथ, एक नई साधना के साथ। तब तक जय माता काली, जय बाबा bhairavnath.